अपने प्रखंड क्षेत्र से रिपोर्टिंग करने के लिए हमें कॉल करें। हमारा नंबर है eight double zero two eight two zero one eight two.
Modi सरकार ने प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के लाभार्थी किसानों के लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर आई है। पीएम किसान योजना में रजिस्टर्ड वे किसान जिन्होंने अभी तक केवाईसी अपडेट नहीं कराया है, वे अब घर बैठे आराम से करवा सकते हैं। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक केंद्र सरकार ने ई-केवाईसी की अंतिम तिथि को बढ़ाकर 31 जुलाई 2022 कर दिया है, जो कि पहले तक 31 मई थी। ऐसे में सरकार ने किसानों को केवाईसी अपडेट के लिए दो माह का अतिरिक्त वक्त मिल जाता है। अगर आप इन दो माह में केवाईसी अपडेट नहीं करते हैं तो आपको पीएम किसान सम्मान निधि के तहत दो हज़ार रुपये की किस्त नहीं मिलेगी। बता दें कि पीएम किसान योजना का लाभ लेने के लिए किसानों को ई-केवाईसी करवाना अनिवार्य कर दिया है। मोदी सरकार ने इस योजना का लाभ लेने वाले सभी किसानों के लिए ई-केवाईसी करवाना जरूरी कर दिया है। जिन किसानों के खाते में इस बार ई-केवाईसी नहीं करवाने की वजह से ग्यारहवीं किस्त नहीं आई, वह अगली किस्त लेने के लिए अब अपना ई-केवाईसी करवा सकते हैं। यह जानकारी पीएम किसान की वेबसाइट पर दी गई है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत रजिस्ट्रेशन करा चुके किसानों ने अभी तक आधार ओटीपी वाली ई-केवाईसी नहीं करवाई है, उनको एक और मौका दिया गया है। इसके लिए आपके आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक होना आवश्यक है। लिंक होने के बाद आप लैपटॉप, मोबाइल से ओटीपी के जरिए ई-केवाईसी घर बैठे पूरी कर सकते हैं।